कन्नौज में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादफ का केंज सरकार पर निशाना कहा जिस तरह पीएफ की रकम निजी संस्थान में लगाने पर यूपी में हुई कारिवाही उसी तरह जनता का पैसा डुबोने वाले SBI और LIC के चेर्मैन पर भी हो कारिवाही भाजपा जब यूपी में जेल भेज सकती है तो उन्हें क्यों नहीं भेज रही मुगल गार्डन का नाम बदलने पर भी अखिलेश ने किया कटाक्ष कहा यह कल हमें तुम्हें भी अमरत नाम दे सकते हैं करनौज की योजनाओं का भी नाम बदल दो लेकिन काम तो करो मंदिर ना जाने के मामले पर कहा कि बिजेपी किसी को सुईकार नहीं कर सकती थटिया कट पर जम्मू में मारे गए मजदूरों के परिजनों से मिलकर की आर्थिक सहायता म्रतकों के परिजनों को पचास-पचास लाग की आर्थिक मदद की मांग दस मिनट रुक कर इटावा निकल गया अखलेश यादव का काफिला ये तो नाम है कल हमें मंदिर नी दर्शिन करने दिया बताओ ये बीजेपी के लोग तेह करेंगे कि कौन क्या करेगा मुगल कार्डन का भीजेपी तेह करेगी शरमानी शे भारती जंता पाड़ी के लोगों को जो अपना काम नहीं कर पा रहें ये कन्योज बताओ जितना काम आपको दिखाई देरा समाजवादी सरकार का है हम तो कहते हैं इनका भी नाम बदल दो अमरिद म्यूजियम कर दो अमरिद मेडिकल कॉलेज कर दो अमरिद इंजिनिंग कॉलेज कर दो अमरिद सोचालय कर दो अमरिद सुसु घर कर दो क्यों नहीं करते हो ये सब क्यों इज़द घर नाम रखा है अमरिद घर नाम रख देते उसका ये भारती जन्ता पार्टी की सोची समझे जिससे आप मेंगाई का सवाल ना पूछो, बुरुजगारी का सवाल ना पूछो, जो अन्याय हो रहा है उस पर आप बातचीत न करें, बताओ बलबन सिंग की आप मदद क्यों नहीं कर पारें, उसकी पत्री की सरकारी नौकरी क्यो नहीं दे पारें आप, समाजवादियों को तो आप कहते थे, कि मुस्लमान हैं तो जादे मदद कर रहें, पिषड़े हैं तो जादे मदद कर रहें, दलेत हैं तो जादे मदद कर रहें, अब तो सरकार तुम्हारी है, तुम क्यों बलबन सिंग की नहीं मदद कर पारे हो, य यह बीमारी यह बोर्ट से ठीक होगी बाक्षपा सांसर कंजोंच है उनके वारे बाद मुस करो कोई सेंडर नी को नहीं अरे तुम्हें लैसी बिगई यार लैसी बिगई एस्वी डूबने जा रही है सवाल ये बड़े हैं क्या जिस तरीके से उत्तव प्रदेश में प्रॉविडेंट फंड का इन्वेस्टमेंट एक प्राइवेट फंड में जिसमें घाटा हो गया था जिसका नुक्सान हुआ कि उसकी वज़े से उत्तव प्रदेश में कई लोगों जेल जाना पड़ा क्या भारत सरकार ने जो पैसा इन्वेस्ट कराया क्या वो लोग जेल जाएंगे के नहीं जाएंगे मैं तो देखूंगा कि आप कितना न्यू शलाते हैं